नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है Barbeque Nation Hospitality के Shares आज कारोबार के दौरान लगभग 18 परसेंट की तेजी के साथ 1217 रुपीस पर पहुंच गए। पिछले चार दिनों में कंपनी का शेयर 37 परसेंट बढ़ चुका है। कंपनी का कहना है कि जुलाई में उसकी सेल्स में लास्ट ईयर सेम मंथ के कंपैरिजन में 86 परसेंट तेजी आई है। इस खबर के बाद से ही कंपनी के शेयर्स में तेजी देखने को मिल रही है। बिग बुल के नाम से famous leading investor Rakesh Jhunjhunwala की अपनी इन्वेस्टमेंट कंपनी के जरिए इसमें 1.53 परसेंट हिस्सेदारी है। इस कंपनी ने इसी साल 7 अप्रैल को शेयर मार्केट में एंट्री की थी। अगर आप Finance से जुड़ी ऐसी ही वीडियोस डेली देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। नेक्स्ट अपडेट है, SEBI ने Aditya Birla Capital के AMC arm Aditya Birla Sun Life AMC के IPO Related DRHP को Approval दे दिया है। आपको बता दें कि Aditya Birla Sun Life सितंबर या अक्टूबर तक अपना IPO लाने की तैयारी में है। एबी कैपिटल इस लिस्टिंग के लिए Aditya Birla Sun Life का वैल्यूएशन 22,000 करोड़ टू 24,000 करोड़ रुपीस रखना चाहती है। इस IPO का साइज 2500 करोड़ रुपीस का हो सकता है। ये IPO पूरी तरह से ऑफर फॉर सेल होगा, जिसके तहत Aditya Birla Sun Life AMC के 13.5% स्टेक की बिक्री होगी। इस ऑफर फॉर सेल में कंपनी की Canadian joint venture partner Sun Life अपना 12.5% स्टेक सेल करेगी। नेक्स्ट अपडेट है, इंजीनियरिंग कंपनी JMC Projects के According उसे 1451 करोड़ रुपीस के New Contracts मिले हैं। कंपनी ने स्टॉक एक्सचेंजेस को बताया कि उसे देश में 1451 करोड़ रुपीस के वाटर प्रोजेक्ट्स मिले हैं। कंपनी के According ये कॉन्ट्रैक्ट्स वाटर बिजनेस के डेवलपमेंट में इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन देंगे और हमारे कस्टमर बेस को और बड़ा बनाएंगे। नेक्स्ट अपडेट है, Supreme Court ने Future Group और Amazon के बीच चल रही Legal Fight में आज अपना फैसला Amazon के हक में सुनाया है। Supreme Court का कहना है कि सिंगापुर आर्बिट्रेटर ने अक्टूबर में इमरजेंसी हियरिंग में इस डील पर रोक लगाने का जो फैसला किया था वो फैसला भारत में लागू होगा। रिलायंस रिटेल और Future Group में हुई डील के अगेंस्ट Amazon ने सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर में इमरजेंसी केस फाइल किया था। इस केस का डिसीजन Amazon के पक्ष में आया था। Supreme Court ने उसी फैसले को भारत में लागू करने की बात कही है। इससे रिलायंस रिटेल और Future Group की डील को बड़ा झटका लग गया है। आपको बता दें कि लगभग एक साल पहले रिलायंस रिटेल ने Future Group के रिटेल, होलसेल, लॉजिस्टिक और वेयर हाउस बिजनेस को खरीदने का फैसला किया था। ये डील 24,713 करोड़ रुपीस में हो रही थी। अगस्त 2020 में कारोबार में आई मंदी के बाद Future Group के प्रमोटर किशोर बियानी ने अपना बिजनेस बेचने का फैसला किया था। नेक्स्ट अपडेट है, भारी कर्ज में डूबी टेलीकॉम कंपनी Vodafone Idea के Investors को लंबे टाइम बाद राहत मिली है। कंपनी के Shares आज कारोबार के दौरान लगभग 22 परसेंट बढ़कर 7.35 रुपीस पर पहुंच गए थे। इससे पहले इसमें लगातार तीन दिन गिरावट आई थी और ये शेयर 38 परसेंट गिरावट के साथ 5.13 रुपीस पर पहुंच गया था। नवंबर 2019 में ये 2.61 रुपीस के रिकॉर्ड लोवेस्ट लेवल पर पहुंचा था। Vodafone Idea के शेयर्स में तेजी की वजह ये है कि सरकार पिछली डेट से लगने वाले टैक्स यानी रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स लगाने का कानून खत्म करने जा रही है। सरकार ने थर्सडे को टैक्सेशन लॉज अमेंडमेंट बिल 2021 पेश किया है। इस बिल के पास होने के बाद पुरानी डेट से टैक्स लगाने वाला विवादित कानून खत्म हो जाएगा। इसका सीधा असर ब्रिटिश कंपनी काइंड एनर्जी और वोडाफोन से जुड़े इंडियन गवर्नमेंट के टैक्स मामलों पर पड़ेगा। नेक्स्ट अपडेट है, वेंसडे को रिजर्व बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी रिव्यू की मीटिंग हुई थी। अब इस मीटिंग के रिजल्ट सामने आ गए हैं। मीटिंग में RBI ने Interest Rates में एक बार फिर से कोई Changes नहीं करने का Decision लिया है। रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने रेपो रेट को 4% पर बरकरार रखा है और रिवर्स रेपो रेट को 3.35% पर बनाए रखा है। रिजर्व बैंक ने 2021-22 के लिए जीडीपी ग्रोथ के अनुमान को भी 9.5% पर ही बनाए रखा है। नेक्स्ट अपडेट है, मार्केट में आज एक और शेयर की लिस्टिंग हुई है। GLENMARK LIFE SCIENCES NSE पर 4% के Premium के साथ Issue Price 720 के कंपैरिजन में 750 रुपीस पर List हुआ है। बीएसई पर ये 751.1 रुपीस पर List हुआ है। GLENMARK LIFE SCIENCES का IPO 27 जुलाई को ओपन होकर 29 जुलाई को बंद हुआ था। कंपनी ने अपने इश्यू से 1514 करोड़ रुपीस कलेक्ट किए हैं। इसके इश्यू में 1060 करोड़ रुपीस का फ्रेश इश्यू जारी किया गया, जबकि 453 करोड़ रुपीस के शेयर्स ऑफर फॉर सेल में बेचे गए। कंपनी के इश्यू का प्राइस बैंड 695 टू 720 रुपीस था। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू।